अरे देखो बच्चो ये कुर्सी तो सिट्टू और बिट्टू बेटा की है और चिंट्टू और मिंट्टू की भी है पर ये तो देखो ये घर तो खाली लग रहा है आज नहां तो दोनों बच्चे कहीं नहीं दिखाई दे रहे हैं चलो चलो घर की छत पर चल कर देखते हैं अरे वाह देखो देखो ये तो सिट्टू और बिट्टू तो यहाँ पर बैठे हुए है और इनके आगे तो खाने के लिए देखो क्या क्या आया हुआ है यहाँ तो सिट्टू बिटा के आगे भी टॉफी आया हुई है और बिट्टू बेटा के आगे भी खाने के लिए टॉफी आई हुई है आज तो ये दोनों बच्चे मिलकर टॉफी खाएंगे और यहाँ पर देखो अरे ये तो इनके घर जंगली चुहाँ है मोटे वाला जंगली चुहां और ये जंगली चुहाँ तो देखो देखो इस मौमफली को खा रहा है ये तो आल लगता है सारी मौमफली खा जाएगा सिट्टो और बिट्टो के घर की और ये देखो और कौन आये हुआ है यहाँ पर अरे वह बहुत बढ़िया ये तो कोई प्यारा सा खरगोश आया हुआ है देखो देखो ये तो कितना सुन्दर खरगोश है और इस खरगोश के ऊपर तो ये प्यार इसी बतक आय हुई है ये बतक तो इस खरगोश के ऊपर घूमने जा रही है शाय जंगल में जा रही है और देखो चलो चलो राज सीता और गीता कहां गई है उनका पता लगाते हैं अरे सिटू बिटू आस तुम ये बताओ तुम घर की छत पर क्यों बैठे हो यहाँ पर इस वाली छत पर क्यों आ गए हो आस तुम घर के नीचे क्यों नहीं हो चलो चलो हमें बताओ तो जरा बैया बैया मेरे या जॉम्बी आ गई है जॉम्बी आ गई है बहुत सारी नीचे जॉम्बी आ युए हम तुसरे डर के उपर आ गए बैया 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 हमें बचा लो ओहो तो देखो देखो ये तो इन दोनों बच्चों के हाँ तो जॉम्बी आ गई है और ये दोनों बच्चे तो डर कर ऊपर आ गए हैं अरे सिट्टू बिट्टू सीता और गीता कहां गई है बैया बैया हम नहीं पता हम तो डर के छुप गए हैं मैं नहीं पता नीचे ढून लो कभी नीचे हो ओहो तो सीता गीता तो कहीं गायब हो गई है शाया जॉंबी के डर से ही वो कहीं छुप गई है अर देखो वो तो यह कुरसी पर भी नहीं दिखाई दिये रही है और घर के इधर भी नहीं है ओ देखो देखो यह तो सीता और गीता यह घर की बगल में नीचे चुपी हुई है इस वाली कुरसी के पीछे चुपी हुई है सीता गीता तेखो लो चलो, इनसे भी बात करते हैं, अरे सीता गीता, तुम यहा क्यों छुपी हो यह हमें तो बताओ जरा, तुम घर के अंदर क्यों आ गई हो इतना पीछे, बैया बैया हमें बच्चाओ, यह फर में जौंबी आगई है, जौंबी, मैं हमें जॉंबी से बचा लो भई ये बहुत सारी जॉंबी आईएं तो पकड़के ले जेंगे हमें ओहो, तो देखो देखो ये तो सीता और गीता ये दोनों भी जॉंबी से डरकेश कूरसी के पीछे छिप गई है और सिट्टू और बिट्टू तो डरके चट के ऊपर चले गर है चलो चलो जॉम्बी को तो ढूंडना पड़े गए जॉम्बी कहाँ पर आई हुई है सबसे पहले तो इनके रसोई घर में चल कर देखते है ओ देखो देखो आज तो रसोई घर भी खाली पड़ा हुआ है और यहां तो बरतन भी खाली पड़े हुए है और यहां तो बटर की टिक्के भी आई हुई है पर यहां तो देखो इनकी मम्मी तो कहीं नहीं दिख रही है चलो चलो सबसे पहले तो सिट्टू और जिसीता और मम्मी को ढूनते हैं वो देखो देखो मम्मी तो घर के पीछे यहाँ पर वैटी हुई है चलो चलो इनसे ही पूछते हैं अरे सिट्टो बिट्टो की मम्मी हमें ये तो बताओ तुम यहाँ क्यों आ गई हो अरे भाईया भाईया मेरे हाथो ना जोंबी आ गई है और मैं तो डर के मारे से लिए घर के पीछे आके छुप गई हूँ मुझे था बहुत डल लगता है जॉंबी से हमें बचाओ, हमें बचाओ और सिट्टो बिट्टो को भी बचाओ भीया मुझे था बहुत डल लग रहा है जलती से बचा लो जलती से ओहो, तो देखो देखो ये तो सिट्टो और बिट्टू की मम्मी को भी डर लग रहा है चलो चलो इन जॉंबी को चल कर ढूणते हैं जॉंबी कहाँ पर है चलो चलो घर के आगे चल कर देखते हैं ओ देखो देखो ये तो तीन तीन जॉंबी आई हुई हैं आपर ओ माई गॉड ये तो कितनी बड़ी बड़ी जॉंबी है और ये जॉंबी तो बच्चों को परेशान भी करती है और देखो ये तो कितनी बड़ी गाड़ी लेकर आयो ही है छोटे छोटे बच्चों को ये जॉंबी तो इस गाड़ी में बिठा कर ले जाती है ओ माई गॉड चलो चलो हमें तो इन जॉंबी का इलाज कराना पड़ेगा और इन डॉक्टर जी के पास लेकर जाना पड़ेगा पहले इस वाली जॉंबी को लेकर चलेंगे फिर इस वाली को और फिर इस वाली को इन तीनों जॉंबी को हम डॉक्टर के पास लेके चलेंगे चलो चलो डॉक्टर जी के घर पूछते है सिट्टू बिट्टू को डॉक्टर जी का घर पता है क्या चलो चलो अरे सिट्टू बिट्टू डॉक्टर जी का घर पता है क्या तुमें हमें भी बताओ इन जॉंबी का इलाज कराएंगे हाँ भईया हाँ भईया मुझे पता है देखो देखो बगल में ही दॉक्टर जी का घर है वहाँ ले जाओ इने ओहो तो देख चलो चलते हैं बराबर वाले घर में चल कर देखते हैं ओ नो आरे वाँ देखो देखो डॉक्टर जी का घर तो यहाँ पर आ गया है चलो चलो डॉक्टर जी से ही पता करते हैं अरे डॉक्टर जी क्या तुम जॉंबी का भी इलाज कर दोगे क्या शिट्टू बिट्टू घर में तो जॉंबी आई हुए है ओ भाई या, मैं तो सबका हिलाज कर देता हूँ जल्दी लेके आओ, मैं तो उन्हें डंग से सुई लगा दूँगा और उनका बढ़िया तरीकि ऐसे हिलाज कर दूँगा आज तो यहां कि वो जौम भी ना बने दुबारा और उनका बिल्कुल पढ़िया इलाज करूँगा मैं तो हाँ